hello students, स्वागत है आपका S.K classes mursan में। तो आज मैं आपके लिए फर्स्ट वीडियो लेकर आया हूं जिसके अंदर हम टॉप टेन ऑब्जेक्टिव यानी एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, जिसे आप बहुविकल्पीय नाम से जानते हो, ये वीडियो हिंदी मीडियम वालों के लिए होने वाली है। इसमें मैं टॉप दस फर्स्ट चैप्टर के एमसीक्यू कराने वाला हूँ। हर एक वीडियो में दस क्वेश्चन कराए जाएंगे। हर एक क्वेश्चन को आपको ध्यान से समझना है। हर एक क्वेश्चन को मैं एक्सप्लेन करूंगा। हर एक क्वेश्चन के पीछे आपको तीन चार कॉन्सेप्ट मिलेंगे। अच्छे अच्छे क्वेश्चन लिए गए हैं, ये देखते हुए कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में, यानी कि जब लास्ट ईयर तुम्हारा क्वेश्चन पेपर हुआ तो किस तरीके के ऑब्जेक्टिव यानी एमसीक्यू लिए गए थे, उस तरीके को देखते हुए, उस पैटर्न को देखते हुए मैंने कुछ सेलेक्टेड एमसीक्यू इस वीडियो में रखे हैं। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखें और चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें। तो आइए देखते हैं, ऐसे ही इसी सीरीज में हम कम से कम टॉप 200 एमसीक्यू करने वाले हैं, जिससे आपकी प्रैक्टिस में चार चांद लग जाएं। आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर पहला। तो पहला क्वेश्चन है, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, निम्न में से समपूर्णांक है। आइए इस कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। सबसे पहले ऑप्शन में आपको दिख रहा होगा एम, उसके बाद एम प्लस वन, दूसरा है टू एम और दूसरा एम प्लस वन, तीसरा है टू एम और चौथा है टू एम प्लस वन। तो समपूर्णांक क्या होता है? देखो, जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं उनके लिए मैं इंग्लिश में थोड़ा सा बीच बीच में एक्सप्लेन करूंगा। समपूर्णांक का मतलब होता है इवन इंटीजर। समपूर्णांक मीन्स होता है आपका इवन इंटीजर, ठीक है, ध्यान रखें, इवन इंटीजर होता है समपूर्णांक। क्लियर है? समपूर्णांक देखो एम, एम क्या है? एम की वैल्यू कुछ भी हो सकती है। एम आपकी चर संख्या है, एम आपका एक भी आ सकता है, दो भी आ सकता है, तीन भी आ सकता है और दस भी आ सकता है। तो आप एम को समपूर्णांक नहीं कह सकते, क्योंकि अगर एम एक आया तो समपूर्णांक कहाँ हुआ, फिर हुआ विषम पूर्णांक। तो एम आपका सही नहीं है। इसके बाद अगर मैं बात करूं कि ऑप्शन बी क्या है, एम प्लस वन। अगर मान लो एम आपका टू आया तो टू प्लस वन क्या हो जाएगा, थ्री। तो एम प्लस वन समपूर्णांक नहीं हो सकता। अगर ऑप्शन सी की बात करूँ टू एम, एम की जगह आप कोई भी वैल्यू रख लें, एम की जगह अगर आपने वन रखा तो टू मल्टीप्लाई वन होगा तो टू हो जाएगा, एम की जगह टू रखा तो टू मल्टीप्लाई टू होगा तो फोर हो जाएगा। यानी एम की किसी भी वैल्यू के लिए एम का कोई भी मान रखने पर टू एम की जो वैल्यू आएगी, टू एम का जो मान आएगा वो समपूर्णांक आएगा, यानी इवन इंटीजर आएगा। तो option C will be right answer. इस वाले क्वेश्चन का आपका ऑप्शन सी करेक्ट है। आशा करता हूं कि आपने पहले ही लगा लिया होगा, आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। आइए क्वेश्चन टू पर चलते हैं और ध्यान से क्वेश्चन को देखना।
रूट बारह का परिमेयकरण गुणांक है, यानी रैशनलाइज फैक्टर बताना है आपको। रूट बारह का परिमेयकरण गुणांक, तो रूट बारह को आप क्या लिख सकते हो? देखो इसका परिमेयकरण करोगे, रैशनलाइज करोगे या इसको थोड़ा और सॉल्व करोगे। परिमेयकरण का मतलब होता है रैशनलाइज करना, यानी उसको और छोटा करना। देखो रूट बारह का रूट तीन तो कोई मतलब ही नहीं है, रूट बारह का रूट तीन लिखने का तो कोई मतलब ही नहीं है। अच्छा रूट दो का भी कोई मतलब नहीं है रूट बारह का, ना ही रूट छः का मतलब है। दो रूट तीन, दो रूट तीन का मतलब होता है रूट बारह, क्योंकि रूट बारह के जब आप गुणनखंड करोगे, मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ आपको यहाँ पर। जब आप बारह के गुणनखंड करोगे तो दो से छः बार, दो से तीन बार, आई होप आपके समझ में आ रहा होगा, तीन से एक बार, ये इसके गुणनखंड है। इसमें देखा तो दो का तो जोड़ा बन गया लेकिन तीन का नहीं बनाया, और जिसका जोड़ा बनता है वो बाहर आता है, जिसका जोड़ा नहीं बनता वो अंदर रहता है। तो दो रूट तीन यानी बारह को आप दो रूट तीन लिख सकते हो। तो option D will be right answer, option D will be right answer. देखिए आपके लिए बहुत ही उम्दा तरीके से मेहनत हो रही है। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। ऐसी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को फॉलो कर सकते हैं, मीन्स आप सब्सक्राइब कर सकते हो, जिससे आपके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगी। क्वेश्चन थ्री पे चलते हैं। क्वेश्चन को बहुत बारीकी से सुनना, क्योंकि हर एक क्वेश्चन मैंने बहुत ही अच्छे लेवल का अच्छे तरीके से क्वेश्चन को तैयार किया गया है। तो आप हर एक क्वेश्चन को बड़े तरीके से और ध्यानपूर्वक देखें, क्योंकि वो आपको ऑप्शन में फंसा सकता है। जैसे एक अशून्य, मैं क्वेश्चन थ्री की बात कर रहा हूँ, एक अशून्य, अशून्य मतलब शून्य नहीं है, नॉन नेगेटिव नंबर है, या आप कह सकते हो नॉन जीरो नंबर है। तो अशून्य परिमेय और अपरिमेय संख्या का गुणनफल होगा, यानी एक संख्या परिमेय है और एक संख्या अपरिमेय है, तो इन संख्या, इन संख्याओं का गुणनफल यानी प्रोडक्ट पूछा है, एक रैशनल नंबर है और दूसरी इरेशनल नंबर है। आई होप आपके समझ में आ गया होगा। इसमें क्या है, हमेशा परिमेय, हमेशा अपरिमेय, एक या परिमेय या अपरिमेय, यानी परिमेय भी हो सकती है या अपरिमेय भी हो सकती है। ऑप्शन डी ऐसा है। चारों ऑप्शन को आपने ध्यान से देखा होगा तो आपको पता लगेगा कि एक परिमेय, एक अशून्य परिमेय और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल। देखो एक संख्या होगी आपकी परिमेय, यानी परिमेय मान लो दो, और एक है आपकी अपरिमेय यानी मान लो रूट तीन। जब तुम दो और रूट तीन का गुणा करोगे तो आपका आएगा दो रूट तीन। अब दो रूट तीन कैसी संख्या है, अपरिमेय संख्या। तो हमेशा याद रखें, एक अगर परिमेय संख्या है, दूसरी अपरिमेय संख्या है, तो आपका हमेशा अपरिमेय होगा, यानी option B will be right answer. हमेशा परिमेय नहीं हो सकता, हमेशा अपरिमेय होगा, एक नहीं हो सकता, परिमेय या अपरिमेय दोनों नहीं हो सकते, हमेशा अपरिमेय होगा। तो option B will be right answer. आइए क्वेश्चन फोर की तरफ चलते हैं। ध्यान से क्वेश्चन को देखना। देखो हो सकता है आपको क्वेश्चन थोड़े सिंपल लग रहे हों, लेकिन क्वेश्चन सिंपल नहीं है। एमसीक्यू में एक नंबर का क्वेश्चन इसी तरीके के आते हैं, हमेशा ध्यान रखना। एक सौ चौवालीस के हवा अभाज्य गुणनखंड में दो का घातांक है। एक सौ चौवालीस के आपको जब प्राइम फैक्टर करोगे तो उसमें दो का जो पावर होगी वो क्या होगी। तो पहले आपको क्या करना है, 144 के फैक्टर कर लेने, अभाज्य गुणनखंड कर लेने 144 के। आइए दो से करोगे बहत्तर बार जाएगा, फिर दो से करोगे छत्तीस बार जाएगा, दो से करोगे अठारह बार जाएगा, दो से करोगे नौ बार जाएगा, उसके बाद तीन से करोगे तीन बार जाएगा, तीन से करोगे एक बार जाएगा। तो दो कितनी बार आया, दो आपका कितनी बार आया, अगर आप ध्यान से देख रहे हो तो दो आया है आपका, दो आया है आपका चार बार। तो दो की घात क्या होगी, दो का घातांक क्या होगा, चार, यानी option C will be right answer. I hope, मैं आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आ रही होगी, क्वेश्चन आपको अच्छे लग रहे होंगे, मेहनत आपको अच्छी लग रही होगी, तरीका आपको अच्छा लग रहा होगा। बस आपको ध्यान से देखना है। आपको स्मार्ट बोर्ड नहीं मिल रहा है, बोर्ड नहीं मिल रहा है, मैं समझ सकता हूँ, मैं आपको कॉपी पे एक्सप्लेन कर रहा हूँ, लेकिन आपको बहुत ही उम्दा और अच्छी चीज़ें मैं आपको डिलीवर कर रहा हूँ। आप ध्यान से हर एक क्वेश्चन को देखें, हर एक क्वेश्चन लाजवाब मिलेगा, हर एक क्वेश्चन के एक्सप्लेनेशन मैं आपको दूंगा साथ के साथ। आइए क्वेश्चन फाइव पर आते हैं। क्वेश्चन फाइव है, यदि ए और बी अभाज्य संख्या हैं, यानी प्राइम नंबर्स हैं ए और बी, यदि ए और बी अभाज्य संख्या हैं तो ए और बी का लासा है। ध्यान सुनना, ए और बी अभाज्य संख्या है तो ए और बी का लासा पूछा है, तो इसका थोड़ा सा मैं आपको एक्सप्लेनेशन दे देता हूँ। देखिए ध्यान से सुनना मेरी बात। मान लो कोई दो संख्याएं अभाज्य हैं, दो है और दूसरी मान लो पाँच है, दो और पाँच दोनों अभाज्य संख्या हैं। अगर आप दो और पाँच का लासा यानी एलसीएम निकालोगे तो हमेशा दस आएगा, यानी दो अभाज्य संख्याओं का लासा हमेशा उनका गुणनफल होता है। ये आपका कॉन्सेप्ट है। दो अभाज्य संख्याओं का लासा यानी दो प्राइम नंबर्स का एलसीएम जो होता है वो हमेशा उनका प्रोडक्ट होता है, यानी ए और बी का जो मल्टीप्लाई होगा वही इसका एलसीएम यानी लासा होगा। तो ऑप्शन ए में तो बी है तो बी तो नहीं हो सकता, ए अपॉन बी यानी डिवाइड में नहीं हो सकता, ओनली ए नहीं हो सकता। तो ए और बी का जो एलसीएम होगा, ए और बी का जो लासा होगा वो ए और बी का गुणनफल यानी कि प्रोडक्ट होगा, यानी A B. Option B will be right answer. I hope आपको वीडियो पसंद आ रही होगी और क्वेश्चंस भी आपको समझ में आ रहे होंगे। आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, that is क्वेश्चन number six. बहुत ही मेहनत के साथ आपके लिए क्वेश्चन तैयार किए गए हैं, हर एक क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिएगा। छः, आठ एवं बाईस का लासा और मासा का अनुपात है। छः, आठ और बाईस, छः का और आठ का और बाईस का, बाईस का लासा निकालना है यानी एलसीएम, और मासा निकालना है यानी एचसीएफ, और इन दोनों का अनुपात यानी रेशियो पूछ लिया है आपसे। तो पहले आपको छः, आठ और बाईस का निकालना पड़ेगा लासा, ठीक है, उसके बाद निकालना पड़ेगा मासा। देखो आपको मैं बता दूं, लासा पर वो नंबर होती है जो छः, आठ और बाईस से कट जाए। लासा वो नंबर होगी जो छः, आठ और बाईस से कट जाए, और मासा वो नंबर होगी जो छः, आठ और बाईस को काट दे। ये चीज़ कॉन्सेप्ट है। लासा हमेशा कटता है उन नंबर से जो गिवन नंबर्स हैं, और मासा जो है हमेशा मासा उन नंबर्स को काटता है जो गिवन नंबर्स हैं छः, आठ और बाईस। चलो मैं लासा निकाल लेता हूँ। तो छः, आठ और बाईस का लासा यानी छः, आठ और बाईस से नंबर कट जाए तो मुझे लगता है क्या वन फोर्टीन ये छः से कट रही है क्या? कट जाएगी। आठ से कट रही है क्या? आठ से नहीं कट पाएगी। तो आप छः के फैक्टर कर लो, दो से तीन बार, तीन से एक बार, और आठ के फैक्टर कर लो, दो से चार बार, दो से दो बार और दो से एक बार, और बाईस के फैक्टर कर लो, दो से ग्यारह बार और ग्यारह से एक बार। ठीक है, अब फैक्टर कर लिए। अब आपको क्या करना है, तो फैक्टर कर लिया आपने, तो फैक्टर में देखा दो, दो और दो, केवल दो ही एक ऐसा है जो अवेनेस्ट गुणनखंड है, यानी दो कॉमन है, तो इसका जो मासा है वो आपका दो आ जाएगा, मासा आ गया दो। ठीक है, अब लासा निकालेंगे तो लासा निकाल लो, लासा एक साथ निकलेगा छः, आठ और बाईस, लासा निकलेगा एक साथ दो से तीन बार, दो से चार बार, दो से ग्यारह बार, फिर दो से दो बार आ जाएगा यहाँ, तीन का तीन, ग्यारह का ग्यारह, फिर दो से तीन का तीन, एक और ग्यारह ग्यारह, फिर तीन से आएगा ग्यारह से आएगा। अब इनका गुणा करोगे तो लासा निकल के आ जाएगा दो तीन चार, चार तीन आठ, आठ तीन चौबीस, और चौबीस इंटू ग्यारह इनका लासा होगा, ग्यारह चौक चौवालीस, चार हो जाएगा हासिल, ग्यारह दूनी बाईस होता है छब्बीस, दो सौ चौंसठ, यानी लासा दो सौ चौंसठ है और मासा दो है, तो दो सौ चौंसठ और दो सौ चौंसठ अनुपात दो, यानी दो से काटोगे तो दो एक दो, दो तीन छः, दो तीन चार, यानी एक सौ बत्तीस अनुपात एक आपका आंसर आ जाएगा, यानी कि option A will be right answer, option A will be right answer. I hope आपको वीडियो पसंद आ रही होगी, क्वेश्चन अच्छे लग रहे होंगे। आइए अगले क्वेश्चन में चलते हैं, वीडियो ज़्यादा लेंदी ना हो, थोड़ा सा फास्ट करते हैं। दो संख्याएं ए और अठारह का लासा छत्तीस है, कोई दो संख्याएं, एक तो इसमें ए है और दूसरी अठारह है, का लासा छत्तीस है, ठीक है, तथा मासा दो है, तो ए का मान बताइए। एक बात बताइए, देखो लासा वो नंबर होती है जो गिवन नंबर से कटती है और मासा वो नंबर होती है जो गिवन नंबर को काटती है। मासा दो है तो छत, अब देखो एक ही जगह अगर आप तीन रखते हो, एक जगह तीन रख लेते हो, ए कोई संख्या है, मेरी बात यहाँ सुन लें आप, थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ मैं तुम्हारे लिए, मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ, यहाँ फोकस करो। एक नंबर है ए और दूसरी नंबर है आपकी एटीन, क्वेश्चन में एक है ए और दूसरी है एटीन, यानी एक ही जगह पे ऐसी कोई नंबर है और इनका मासा क्या है दो, मासा दो है, इसका मतलब ये है ये नंबर अठारह और ये नंबर ए, मासा दो से कटेगा। मासा तो वही होता है जो नंबर काट देता है, तो दो अठारह को तो काट पा रहा है, तो एक ही जगह पे कोई ऐसी नंबर होगी जो दो से कट जाएगी। और यहाँ अगर हम ऑप्शन से देखें तो तीन दो से नहीं कटेगी, तो तीन तो नहीं हो सकता, तीन आपका नहीं हो सकता, अच्छा चार एक भी नहीं हो सकता है, या तो चार होगा या दो होगा, एक ही जगह पर या तो चार हो सकता है या दो हो सकता है, इसमें से कोई एक आंसर है, या तो चार है या दो है। लेकिन उसने साथ में ये भी कहा है कि लासा आपका छत्तीस है, अगर मैं ए को चार मान लूँ तो अट्ठारह और चार का लासा निकालना, जरा जरा इसका लासा निकाल के देखें, तो आपको पता चलेगा तीन त्रिका नौ दूनी अठारह दूनी छत्तीस, तो इनका लासा आ जाएगा छत्तीस, और छत्तीस ही लासा आपका क्वेश्चन में था, यानी ए की जगह अगर मैं चार रख दूं तो बात बन जाएगी, यानी ए का मान चार है। Option C will be right answer, option C बिल्कुल सही है। I hope आप क्वेश्चन को पहले पढ़ते होंगे, उसके बाद आप खुद सॉल्व करते होंगे और आंसर लगाते होंगे, उसके बाद मेरा एक्सप्लेनेशन देखते होंगे आप। आइए क्वेश्चन एट की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन एट की तरफ बढ़ते हैं, जरा मैं थोड़ा इसको ऊपर कर लेता हूँ। क्वेश्चन एट देखते हैं। I hope क्वेश्चन आपको क्लियर दिखाई दे रहा होगा। तो क्वेश्चन एट है, रूट टेन इंटू रूट पंद्रह बराबर है रूट दस गुणा रूट पंद्रह बराबर है किसके बराबर है, पाँच रूट छः के, छः रूट पाँच के, या रूट तीस के, या रूट पच्चीस के। चलिए देखते हैं, थोड़ा सा मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा आपके सामने। देखो रूट दस इंटू रूट पंद्रह ऑप्शन से मैच कराना। देखो रूट दस और रूट पंद्रह है, तो अगर देखा जाए तो मैं रूट दस को अंदर दो रूट पाँच लिख सकता हूँ, सॉरी दो इंटू पाँच लिख सकता हूँ, रूट दस को दो इंटू पाँच लिख सकता हूँ, ऐसी पंद्रह को तीन रूट पाँच लिख सकता हूँ, मीन्स तीन मल्टीप्लाई पाँच लिख सकता हूँ, सॉरी। अच्छा अलग अलग भी लिख सकता हूँ, रूट दो इंटू रूट पाँच रूट दस हो जाएगा, और रूट तीन इंटू रूट पाँच ये भी रूट पंद्रह हो जाएगा। रूट पाँच और रूट पाँच पाँच होता है, और रूट दो और रूट तीन हो जाएगा रूट छः, यानी पाँच रूट छः आ जाएगा। बस लिखने वाली बात थी, इसको थोड़ा दूसरे फॉर्म में लिखने वाली बात थी, यानी पाँच रूट छः, option A will be right answer. Option A बिल्कुल सही है आपका, पाँच रूट छः लिखा जा सकता है, रूट दस गुणा रूट पंद्रह। जी हाँ बिल्कुल, अगर आप ये सोच रहे हो ऐसे क्वेश्चन आएंगे, बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, इसमें भी वो आपको कंफ्यूज कर सकता है और आप थोड़ा सा होशियारी से काम लेना। अगला क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, बहुत ही सरल क्वेश्चन है। सहभाज्य संख्या बतानी है। सहभाज्य का मतलब होता है को प्राइम नंबर, ऐसी नंबर जो किसी भी कॉमन नंबर से ना कटे, यानी ऐसी नंबर जिनका मासापा एक आए, यानी ऐसी संख्याएं जिनको कोई एक संख्या नहीं काट पा रही हो। जैसे देखो ऑप्शन पहला क्या है, चौदह और पैंतीस, चौदह सात से कट जाएगी और पैंतीस भी सात से कट जाएगी, तो ये आपका आंसर नहीं है। आपको वो नंबर देखना है जो किसी से ना कटे, एक नंबर से ना कटे। तेरह चौक बावन होता है, तेरह चौक बावन तो तेरह से कट गया, इक्कीस चौक चौरासी होता है तो इक्कीस चौरासी से कट गया, अठारह पच्चीस किसी कॉमन नंबर से नहीं कटेगा, यानी option B will be right answer. जिनका मासापा एक आता है, जिनका मासापा, जिनका मासा आपका एक आता है, वो नंबर आपकी होती हैं सहभाज्य संख्या, यानी को प्राइम नंबर। I hope आपके समझ में आया होगा। आगे चलते हैं और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। तो टेन वाले क्वेश्चन में देखेंगे निम्न में से परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या बतानी है। देखो एक बट्टे रूट में चल रहा है एक बट्टे एक सौ चौवालीस, दूसरा ऑप्शन है पचास बट्टे पाँच सौ, तीसरा है रूट बत्तीस, चौथा है पाँच प्लस रूट पाँच। देखो रूट बत्तीस नहीं हो सकता, जिनका रूट नहीं निकलता वो अपरिमेय संख्या होती है।
पाँच प्लस रूट पाँच नहीं हो सकता, क्योंकि रूट पाँच के साथ आप कुछ भी जोड़ दो, कुछ भी घटा दो, अपरिमेय मानी जाती है, ये दोनों नहीं है। पचास से एक बार काटूंगा, पचास से इसको मैं दस बार काटूंगा तो वन अपॉन रूट टेन आएगा, तो ये भी नहीं है आपका। फिर बचता है ऑप्शन ए, और ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट है। मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ, देखो वन अपॉन रूट अपॉन रूट में एक सौ चौवालीस, तो एक का रूट एक होता है, एक सौ चौवालीस का बारह होता है। जब बाहर निकल के आ जाएगा तो फिर वो परिमेय संख्या होगी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। बहुत अच्छे टॉप टेन क्वेश्चन करवाएं। नेक्स्ट वीडियो में हम इलेवन टू ट्वेंटी क्वेश्चन करेंगे, बहुत ही उम्दा लेवल के क्वेश्चन होंगे, बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चन होंगे। और फर्स्ट चैप्टर के जितने भी क्वेश्चन रह गए हैं अभी, शायद फर्स्ट चैप्टर के क्वेश्चन होंगे इलेवन टू ट्वेंटी, उसके बाद सेकंड, थर्ड, फोर्थ ऐसे चैप्टर चलते जाएंगे। सिलेबस के अकॉर्डिंग आपके एमसीक्यू आते जाएंगे। आप इन एमसीक्यू प्रैक्टिस कर लें, उसके बाद आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे मैं आपको गारंटी देता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।